सब्सक्राइब कीजिए फ्लाई YOURSELF चैनल इंग्लिश को अपनी ज़ुबान हिंदी में सीखने के लिए।
आज हम इस वीडियो में आपको सिखाएंगे कि किस सिचुएशन में आप आई और वी के साथ विल और बाकी सभी सब्जेक्ट के साथ शैल वर्ब का यूज कर सकते हैं। यानी वर्ब विल और शैल का उल्टा यूज करना हम सीखने वाले हैं इस वीडियो में।
मेरे प्यारे प्यारे पाठकों, आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ नया सिखाने जा रहा हूं। आपने हमारी इससे पहले वाली वीडियो में Future Indefinite को सीखा था, जिसमें हमने आपको बताया था कि सब्जेक्ट आई और वी के साथ शैल और बाकी सभी सब्जेक्ट के साथ विल वर्ब का यूज़ किया जाता है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो इस वीडियो के बाद उसे ज़रूर देख लें। उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के आखिर में आई बटन और डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। लेकिन आज हम इस वीडियो में आपको सिखाएंगे कि किस सिचुएशन में आप आई और वी के साथ विल और बाकी सभी सब्जेक्ट के साथ शैल वर्ब का यूज़ कर सकते हैं। यानी वर्ब विल और शैल का उल्टा यूज़ करना हम सीखने वाले हैं इस वीडियो में। तो गाइज, अगर आपको कोई ऐसा सेंटेंस ट्रांसलेशन के लिए मिले जिससे मजबूरी, अनिवार्यता या फिर पक्का इरादा का भाव उत्पन्न हो रहा हो, या अगर मैं सिंपल शब्दों में कहूँ तो ऐसा सेंटेंस जिससे मर्जी नहीं मजबूरी या हर हाल में करने का भाव हो, तो ऐसे सेंटेंस के सब्जेक्ट के साथ हम हेल्पिंग वर्ब का उल्टा यूज़ करेंगे। यानी जिन सब्जेक्ट के साथ नॉर्मली हम शैल का यूज़ करते हैं तो उनके साथ विल का, और जिन सब्जेक्ट के साथ विल का यूज़ करते थे उनके साथ शैल का यूज़ करेंगे। अगर आपको अभी तक ये बात समझ नहीं आ रही है और आप कंफ्यूज हैं कि किस तरह के सेंटेंस में हम वर्ब्स विल और शैल का सही यूज करेंगे और किस तरह के सेंटेंस में उल्टा यूज करेंगे, तो डोंट वरी गाइस, हम इस वीडियो को शुरू करें इससे पहले ही आपको दो सेंटेंस के माध्यम से समझा देते हैं कि कब आप विल शैल का सही और कब उल्टा यूज करेंगे। तो नीचे दिए जा रहे सेंटेंसेस को ध्यान से देखिए और दोनों के बीच का फर्क समझने की कोशिश कीजिएगा। पहला सेंटेंस है, मैं तुम्हें कल से दो घंटे अंग्रेजी पढ़ाऊंगा। इस सेंटेंस में सब्जेक्ट आई है, तो आप लोग गेस कीजिए कि इसमें शैल लगाना चाहिए या फिर उल्टा यूज होगा और विल लगेगा।
अगर आपको आंसर पता है तो अपना जवाब अभी कमेंट बॉक्स पर लिखें। गाइज, मुझे उम्मीद है कि आप सबने सही जवाब ही सोचा होगा और इसमें आपने शैल का यूज़ करने का सोचा था। जी हाँ गाइज, इसमें वर्ब का सीधा यूज होगा और शैल का यूज किया जाएगा, क्योंकि सब्जेक्ट पर कोई दबाव नहीं है, बल्कि वो अपनी मर्जी से दो घंटे तक अंग्रेजी पढ़ाने की बात बोल रहा है। लेकिन इसी सेंटेंस को अब अगर हम ऐसे बोलें, मुझे तुम्हें कल से दो घंटे अंग्रेजी पढ़ानी पड़ेगी। अब इस सेंटेंस में देखिए, आपको साफ-साफ समझ आ रहा होगा कि इसमें सब्जेक्ट के ऊपर दबाव है दो घंटे पढ़ाने का, यानी उसे ना चाहते हुए भी कल से दो घंटे पढ़ाना है। तो अब ऐसी कंडीशन में हम उल्टा यूज़ करेंगे और सब्जेक्ट आई है तो उसके साथ विल का यूज़ करेंगे। और मान लीजिए यहाँ पर सब्जेक्ट ही, दे, यू या वी को छोड़कर कोई भी और सब्जेक्ट होता तो फिर हम शैल का यूज़ करते। तो आई होप कि आपको समझ आ गया होगा कि हेल्पिंग वर्ब्स का कब आपको सही और कब उल्टा यूज़ करना है। आगे वीडियो में और एग्जाम्पल से आप हंड्रेड परसेंट इसे समझ जाएंगे, पर इससे पहले कि वीडियो शुरू की जाए हम इन वाक्यों को ट्रांसलेट करके देख लेते हैं। गाइस, अगर आपको अंग्रेजी भाषा को हिंदी मीडियम से सीखनी है तो अभी हमारे इस चैनल फ्लाई YOURSELF को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी हम कोई नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। और वीडियो में की गई मेहनत अगर आपको पसंद आए तो हमारा हौसला अफजाई करने में कंजूसी मत कीजिएगा, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए सेंटेंस ट्रांसलेट करते हैं। पहला sentence, I shall teach you English for two hours from tomorrow. दूसरा सेंटेंस सेम बनेगा, बस शैल की जगह पर विल यूज किया जाएगा, जैसे I will teach you English for two hours from tomorrow. तो चलिए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं और विल तथा शैल का उल्टा यूज डिटेल्स में समझते हैं। तो गाइज, सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन एक बार और समझ लेते हैं। इसकी डेफिनेशन है, जब वाक्य से मजबूरी, अनिवार्यता या पक्का इरादा का भाव पता चले, या फिर हिंदी वाक्यों के आखिर में ज़रूर या अवश्य शब्द आया हो और वाक्य ना प्लस गा, नी प्लस गी या ने प्लस गे अक्षर से समाप्त हो रहा हो, तो समझ लीजिए कि आपको ऐसे वाक्य में हेल्पिंग वर्ब विल, शैल का उल्टा यूज करना है। इसका रूल्स वही रहेगा जो Future Indefinite में हमने पढ़ा था।
रूल्स है सब्जेक्ट प्लस विल या shall plus main verb plus object plus other words. अब हम एग्जाम्पल्स देखते हैं। पहला सेंटेंस है स्क्रीन पर, उसे धूप से बचना ही होगा। अब इस सेंटेंस में आप देखें कि उस पर यह अनिवार्यता है, मत-, मतलब उस पर यह ज़रूरी कर दिया गया है कि उसे धूप से बचना ही है, चाहे उसकी मर्जी हो या ना हो। और दूसरा इसमें देखिए बचना ना लिखा है और वाक्य का अंत हो रहा है गा अक्षर से, तो इस तरीके के सेंटेंस में हम उल्टा यूज करेंगे। तो सेंटेंस बनेगा, सबसे पहले हम सब्जेक्ट लिखेंगे उसे कि ही। अब चूंकि ही के साथ में नॉर्मली हम विल का यूज करते थे तो इसमें हम शैल का यूज करेंगे। तो शैल लगाने के बाद में हम आगे देखें रूल्स में मेन वर्ब है, तो मेन वर्ब है बचना, तो बचना के लिखेंगे अवॉइड। इसके बाद में ऑब्जेक्ट लिखेंगे, किससे बचना है, धूप से, तो द सन। इसके बाद अदर वर्ड्स कुछ है नहीं तो हम इतना ही लिखेंगे। सेंटेंस बनेगा he shall avoid the sun, या फिर हम इस सेंटेंस को ऐसे भी लिख सकते हैं, he shall stay out of the sun. दूसरा सेंटेंस है, हमें कल तक दिल्ली पहुंचना ही पड़ेगा, यानी ये हमारी मजबूरी है कि दिल्ली हमें कल तक ही पहुंचना पड़ेगा। तो इस तरीके के सेंटेंस में हम उल्टा यूज करेंगे और बनाएंगे सेंटेंस। तो सबसे पहले हम सब्जेक्ट लिखेंगे हमें कि वी। अब वी के साथ में नॉर्मली आपको मालूम है कि शैल वर्ब का यूज होता है, लेकिन चूंकि हम उल्टा यूज करेंगे इसमें तो विल लिखेंगे। इसके बाद में मेन वर्ब आएगा पहुंचना की रीच, और फिर ऑब्जेक्ट लिखेंगे दिल्ली, दिल्ली। इसके बाद में अदर वर्ड्स कल तक, बाय टुमारो। तो यहाँ क्योंकि हम फ्यूचर पढ़ रहे हैं तो हम तक के लिए बाय का यूज करेंगे। तो सेंटेंस बनेगा we will reach Delhi by tomorrow. Next sentence है गाइज, मैं आपसे कल ज़रूर मिलूंगा। अब इसमें देखिए ज़रूर शब्द आया है, इसलिए हम इसमें उल्टा यूज करेंगे। तो सबसे पहले हम सब्जेक्ट लिखेंगे आई। अब चूंकि आई के साथ में हम नॉर्मली शैल वर्ब का यूज करते हैं, लेकिन इसमें हम उल्टा यूज कर रहे हैं तो विल लिखेंगे। इसके बाद मेन वर्ब आएगा देखना, सी, जिसे हम मिलना के लिए भी यूज करते हैं, तो हम सी लिखेंगे। इसके बाद में ऑब्जेक्ट तुमसे यू, और फिर अदर वर्ड्स कल, टुमारो। तो सेंटेंस बनेगा I will see you tomorrow. अब हम नेगेटिव के भी सेंटेंस देख लेते हैं। तो उससे पहले हम रूल्स देख लेते हैं। रूल्स वही रहेगा जो हमने Future Indefinite नेगेटिव में देखा था। रूल्स है subject plus will oblique shall plus not plus main verb plus object plus other words. अब हम एग्जाम्पल्स देखते हैं। पहला सेंटेंस है, अब उसे कमरा बार बार नहीं पुताना पड़ेगा।
तो यहाँ पर भी देखिए लास्ट में ना और गा शब्द आ रहा है तो हम इसे उल्टा यूज में लेंगे। तो सबसे पहले हम सब्जेक्ट लिखेंगे उसे की शी, इसके बाद में शी के साथ में विल आता है, लेकिन यहाँ पे हम लिखेंगे उल्टा यूज शैल। इसके बाद नेगेटिव है तो नॉट आएगा, फिर मेन वर्ब है तो पुताना की होती है पेंट, तो पेंट लिख दें। इसके बाद में ऑब्जेक्ट कमरा द रूम, इसके बाद में अदर वर्ड्स बार बार, अगेन एंड अगेन, इसके बाद एक अदर वर्ड्स और है अब नाउ। तो सेंटेंस बनेगा she shall not paint the room again and again now. Next sentence है मुझे ये दवा दोबारा नहीं खानी पड़ेगी। तो सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा आई, इसके बाद में विल नॉट और फिर लिखेंगे हैव। खाना के लिए हम हैव वर्ब का भी इस्तेमाल करते हैं, आप चाहें तो ईट भी लिख सकते हैं, यहाँ पर मैं हैव का यूज़ कर रहा हूँ। इसके बाद में ऑब्जेक्ट यह दवा दिस मेडिसिन, इसके बाद अदर वर्ड्स दोबारा अगेन। सेंटेंस कंप्लीट होगा I will not have this medicine again. Next sentence है नेहा आज अवश्य नहीं आएगी। तो सबसे पहले हम सब्जेक्ट नेहा लिखेंगे, नेहा के साथ विल आता, लेकिन इसमें हम उल्टा यूज कर रहे हैं तो शैल आएगा। इसके बाद नेगेटिव है तो नॉट आएगा और फिर मेन वर्ब आना की कम और अदर वर्ड्स इसमें लिखेंगे टुडे। सेंटेंस बनेगा Neha shall not come today. अब हम इंट्रोगेटिव का रूल्स देखते हैं। रूल्स है will oblique shall plus subject plus main verb plus object plus other words. Examples है, पहला सेंटेंस है क्या जवानों को इस जंग में अपनी जान कुर्बान करनी पड़ेगी। अब गाइज कोई भी इंसान अपनी जान नहीं गंवाना चाहेगा, लेकिन क्योंकि जंग हो रही है तो उसमें हर एक सैनिक का ये फर्ज बनता है, उन पे अनिवार्यता है या मजबूरी है कि उन्हें अगर जान देनी पड़े तो देनी होगी। तो इस तरीके के सेंटेंस में हम उल्टा यूज करेंगे। तो सबसे पहले हम हेल्पिंग वर्ब विल या शैल में से किसी एक को लिखेंगे। चूंकि सब्जेक्ट है यहाँ पर जवान, तो यहाँ पर विल लगता, लेकिन उल्टा यूज है तो हम शैल से शुरुआत करेंगे। इसके बाद में हम सब्जेक्ट लिखेंगे जवानों की द सोल्जर्स। इसके बाद में मेन वर्ब कुर्बान करना सैक्रिफाइस, इसके बाद में ऑब्जेक्ट अपनी जाने देयर लिव्स, इसके बाद में अदर वर्ड्स इस जंग में इन दिस वॉर। सेंटेंस बनेगा shall the soldiers sacrifice their lives in this war. Next sentence है गाइज क्या हमें अंग्रेजी जरूर सीखनी होगी। तो सबसे पहले हम हेल्पिंग वर्ब लिखेंगे विल, क्योंकि हमारा सब्जेक्ट है वी। इसके बाद में मेन वर्ब लिखेंगे सीखना की लर्न और ऑब्जेक्ट है इंग्लिश। सेंटेंस बनेगा will we learn English. अगला सेंटेंस है गाइज जो कि क्वेश्चन वर्ड से रिलेटेड है।
क्वेश्चन वर्ड्स वाले वो वाक्य होते हैं जिसमें बीच में कोई क्वेश्चन वर्ड्स होता है। सेंटेंस है, हमें कितने बजे जागना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन वर्ड्स की लिखेंगे कितने बजे, एट व्हाट टाइम। इसके बाद में हेल्पिंग वर्ब आएगा विल और सब्जेक्ट आएगा वी। इसके बाद में हम मेन वर्ब लिखेंगे जागना की गेट अप। इसके बाद में other words in the morning. Sentence बनेगा at what time will we get up in the morning. अगला सेंटेंस है, हमें इसे बार बार क्यों करना होगा। तो क्वेश्चन वर्ड है इसमें क्यों, क्यों के लिखे व्हाई। इसके बाद में विल आएगा और विल के बाद में हम लिखेंगे सब्जेक्ट की वी। इसके बाद में मेन वर्ब करना की डू और ऑब्जेक्ट है इसमें इसे इट। इसके बाद में अदर वर्ड्स बार बार, ओवर एंड ओवर अगेन। तो सेंटेंस बनेगा why will we do it over and over again. Next sentence है गाइज, लोगों को अब क्या करना पड़ेगा। तो सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड क्या की लिखें, व्हाट। इसके बाद में हेल्पिंग वर्ब शैल और फिर सब्जेक्ट लिखें लोगों को, द पीपल। इसके बाद में मेन वर्ब करना की डू और अदर वर्ड्स नाउ. सेंटेंस बनेगा what shall the people do now. तो गाइज अब हम आगे बढ़ते हैं और हु वाले वाक्य सीख लेते हैं। हु वाले वाक्य बनाने का रूल्स भी अलग होता है। तो रूल्स देखिए, who plus shall plus main verb plus object plus other words. Sentence है, बिल्ली के गले पर घंटी किसे बांधनी होगी। तो सबसे पहले हम हु लिखेंगे, इसके बाद में शैल और फिर मेन वर्ब लिखेंगे बांधना की टाई, इसके बाद में ऑब्जेक्ट घंटी द बेल, इसके बाद में अदर वर्ड्स बिल्ली के गले पर, तो on the neck of the cat. Sentence बनेगा who shall tie the bell on the neck of the cat. Next sentence है गाइज, इस कमरे को किसे साफ करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हु आएगा, इसके बाद में शैल और फिर मेन वर्ब साफ करना की क्लीन और ऑब्जेक्ट इस कमरे को दिस रूम। सेंटेंस बनेगा who shall clean this room. तो आई होप गाइज कि आप इसे अच्छी तरीके से समझ पाए होंगे। फिर भी अगर आपका कोई भी डाउट्स हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, आपका डाउट्स क्लियर किया जाएगा। अब हम एक नोट समझ लेते हैं। तो गाइज नोट ये है कि अगर आप हेल्पिंग वर्ब्स विल और शैल का उल्टा यूज ऐसे वाक्यों में नहीं करना चाहते तो इन हेल्पिंग वर्ब्स के बाद में ऐसे सेंटेंस में आप हैव टू का यूज करके सेंटेंस बना सकते हैं। जैसे मुझे अंग्रेजी बोलनी ही पड़ेगी, तो इसे हम लिख सकते हैं आई विल learn English. लेकिन हम अगर आई के साथ विल नहीं शैल का ही यूज करना चाहें तो फिर ऐसे लिख सकते हैं I shall have to learn English. यानी हम सीधा इस्तेमाल करेंगे अगर हेल्पिंग वर्ब्स का ऐसे सेंटेंस में तो हम हेल्पिंग वर्ब्स के बाद हैव टू का यूज करेंगे। तो उम्मीद है ये चैप्टर आप बेहतर तरह से समझ पाए होंगे। लेकिन अगर अभी भी आपको कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया।
गाइज, इस सीरीज के पार्ट थ्री में हम ऐसे वाक्यों को ट्रांसलेशन करना सिखाएंगे जो देखने में तो Future Indefinite जैसे ही होते हैं, लेकिन बनाने का नियम अलग होता है। जैसे आपके पास पेन ज़रूर होगा, आपने ये मूवी तो ज़रूर देखी होगी। आप देखें ये दोनों ही वाक्यों के आखिर में गा और गी शब्द आ रहे हैं जो कि Future Indefinite की पहचान होती है। तो आप देख सकते हैं कि उपरोक्त वाक्यों के आखिर में गा प्लस गी तो आ रहा है, लेकिन ये फ्यूचर के वाक्य नहीं है। तो इन्हें किस तरह से बनाया जाना चाहिए उसे समझने के लिए आप इस सीरीज का पार्ट थ्री ज़रूर देखें। फिलहाल आप यहाँ आई बटन पर क्लिक करके इसका पार्ट वन देख सकते हैं। तो गाइज, वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया। अगर वीडियो में की गई मेहनत आपको पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक और एक शेयर ज़रूर कीजिए। ऐसी ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब अभी कर लीजिए, ताकि जब भी हम नेक्स्ट वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you so much guys.
आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए। हमसे जुड़े रहें और देखते रहें।
गाइज, अगर आपको सेंटेंस बनाने में दिक्कत हो रही है और आपको दिए गए रूल्स में सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट नहीं समझ आता है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप पहले english grammar की बेसिक सीखिए और इसके लिए हमने ऑलरेडी प्लेलिस्ट बना रखी है, तो आप पहले हमारे चैनल में जाकर प्लेलिस्ट चेकआउट कीजिए।
गाइज, अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने सुझाव देने के लिए हमें कमेंट बॉक्स पे कमेंट ज़रूर करें। वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं।